विनिमय विपत्र में आइए अब जानते हैं कि विपत्र का धारक कौन है, क्या होता है। धारक यानी कि जो उस विपत्र को धारण करता है, अपने पास रखता है। हमने पिछले वीडियो में देखा था कि विनिमय विपत्र के अंतर्गत इसके दो पक्षकार होते हैं। कौन-कौन से दो पक्षकार? एक होता है विपत्र का लेखक और दूसरा होता है विपत्र का स्वीकर्ता। यानी कि जो व्यक्ति माल बेचता है यानी विक्रेता, विक्रेता विपत्र को लिखता है इसलिए वो विपत्र का लेखक कहलाता है, और क्रेता जो होता है वो उस विपत्र को स्वीकार करता है, अपनी स्वीकृति प्रदान करके वापस विपत्र लेखक को लौटाता है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि क्रेता जो होता है वो विपत्र का स्वीकर्ता होता है। अब जबकि लेखक ने विपत्र लिखा, बी को दिया यानी कि स्वीकर्ता को दिया, क्रेता को दिया, स्वीकर्ता ने उस विपत्र पर अपनी स्वीकृति दी। किस बात की स्वीकृति दी? कि जो भी तिथि और जो राशि विपत्र में लिखी गई है उतनी राशि उस तिथि को मैं आपको भुगतान करूंगा, ऐसी स्वीकृति वो देता है और स्वीकृति देकर वापस लौटा देता है लेखक के पास। यानी कि वो विपत्र घूम फिर के किसके पास आ गया? लेखक के पास। तो लेखक जो होगा वो इस स्थिति में विपत्र का धारक कहलाएगा। एक काम और होता है जिसे हम आगे पढ़ेंगे, विपत्र का बेचान। ऐसी कंडीशन में ये विपत्र जो लेखक के पास है उसके पास ना रहकर किसी तीसरे व्यक्ति के पास चला जाता है, यानी कि जिसको बेचान किया जाता है उसके पास चला जाता है। क्या है बेचान और कौन व्यक्ति बेचान करता होता है, कौन बेचान पात्र होता है, ये हम आगे देखेंगे। फिलहाल हमको इतना ही समझ लेना है यहाँ पर कि जिसके पास विपत्र है और जो व्यक्ति विपत्र का भुगतान प्राप्त करने का अधिकारी है, जिसके हाथ में विपत्र है वही भुगतान प्राप्त करने का अधिकारी है और वही व्यक्ति विपत्र का धारक कहलाता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि एक कंडीशन और बनती है विपत्र के धारक में। एक तो हमने देखा कि विपत्र का लेखक ही विपत्र का धारक हो सकता है। दूसरा हमने देखा कि बेचान पात्र यानी जिसको एंड्रोज कर दिया गया, जिसको बेचान कर दिया गया, वो विपत्र का धारक होता है। और तीसरा यहाँ पर होता है कई बार बैंक भी धारक हो जाता है। कई बार एक विपत्र का लेखक विपत्र को भुनाने के लिए बैंक जाता है, बैंक से उसको भुना लेता है, तो ऐसी कंडीशन में बैंक को ही विपत्र का धारक मान लिया जाता है। तो ये तो हमने बात की विपत्र के धारकों की।
अब हम देखेंगे कि विपत्र का जो लेखक होता है वो विपत्र का उपयोग किस किस प्रकार से कर सकता है। लेखक यानी कि जिसके पास विपत्र है, अगर लेखक के पास विपत्र रहता है तो वो उसका उपयोग कैसे कैसे करता है। एक तो वो परिपक्वता तिथि तक उसको अपने पास रखता है और निश्चित तिथि आने पर उस पर भुगतान प्राप्त करता है। हमने देखा था कि जो भी परिपक्वता तिथि होती है, यानी कि जब भी विपत्र में जो तिथि मेंशन की गई है कि इस तिथि के बाद या इस तिथि से इतने महीने के बाद विपत्र पर भुगतान दिया जाएगा, किया जाएगा, वही उसकी परिपक्वता तिथि होती है। एक चीज़ हमने वहाँ पर नई और देखी थी कि इस तिथि में तीन दिन का अनुग्रह दिवस जोड़ दिया जाता है। कैसे उसकी कैलकुलेशन करते हैं ये भी हमने अलग से देखा था। तो एक्चुअल जो परिपक्वता तिथि होती है विपत्र की, उस तिथि तक जो लेखक होता है यानी कि विक्रेता जो होता है वो उस विपत्र को अपने पास रखता है और जब वो तिथि कंप्लीट हो जाती है, वो डेट ड्यू डेट जब आती है तो फिर उस पर वो स्वीकर्ता से भुगतान प्राप्त करता है। ये एक कंडीशन। दूसरी कंडीशन होती है जब परिपक्वता तिथि से पूर्व वो उस विपत्र को बैंक से भुना लेता है। कई बार स्वीकर्ता पहले जो परिपक्वता तिथि है उससे पहले भी भुगतान करने के लिए तैयार हो जाता है और ऐसी कंडीशन में अगर लेखक उसको बैंक से बट्टे पर भुनाता है तो यहाँ पर जो पूरी की पूरी राशि रहती है विपत्र की वो नहीं देनी होती स्वीकर्ता को, बल्कि कुछ अमाउंट उसको डिस्काउंट दे दी जाती है, इसलिए क्योंकि उसने समय से पूर्व भुगतान कर दिया। तो ये सेकंड कंडीशन, सेकंड उपयोग वो लेखक कर सकता है। तीसरा उपयोग कर सकता है कि उसका बेचान कर सकता है। अब हम जानते हैं कि बेचान क्या है। हमने देखा था कि विपत्र का जो धारक होता है वो बेचान पात्र भी हो सकता है। तो आइए देखते हैं कि बेचान क्या होता है। मान लीजिए दो पक्षकार हैं, ए और बी। ए ने बी को माल बेचा तो ए है विक्रेता और बी है स्वीकर्ता यानी कि क्रेता। ए है लेखक और बी है स्वीकर्ता। अब ए जो है वो विपत्र को लिखेगा, बी को देगा, बी उसको स्वीकृत करेगा, वापस ए को लौटा देगा। यहाँ तक क्या प्रोसेस हम जान चुके हैं। अब क्या होता है कि आगे ए जो है वो सी, सी एक तीसरा पक्षकार इसमें जुड़ गया। ए जो है वो सी से कुछ वस्तु, कुछ माल खरीदता है और उसको पैसा ना देकर उस विपत्र को दे देता है जो उसने बी से प्राप्त किया था।
यही प्रक्रिया बेचान कहलाती है, एंड्रोजमेंट कहलाती है। इस कंडीशन में क्या होता है, अब विपत्र का धारक जो है वो कौन हो गया? सी। ए ने जो विपत्र बी से स्वीकृत करके अपने पास रखा हुआ था वो किसको एंड्रोस कर दिया, किसको बेचान कर दिया? सी को बेचान कर दिया। तो ये पूरी प्रक्रिया सी को दे दिया है ना, सी के नाम से वो ट्रांसफर कर देता है। अब भविष्य में जो पैसा मिलना है विपत्र पर वो किसको मिलेगा? इस बेचान पात्र को मिलेगा। यही व्यक्ति यानी सी जो है जिसको इंड्रोज किया गया है बिल, जिसको बिल का बेचान किया गया है, वही व्यक्ति बिल का बेचान पात्र या बेचान ग्राही कहलाता है। और जिस व्यक्ति के द्वारा बेचान किया जाता है, यानी ए के द्वारा यहाँ पर बेचान किया गया, तो ए यहाँ पर बेचान कर्ता कहलाएगा। तो ये हमने बेचान की पूरी प्रक्रिया देखी और हम यहाँ पर देख रहे थे कि बेचान क्या है, तो ये हमने देखा बेचान क्या है, बेचान कर्ता कौन है, बेचान पात्र कौन है। एक कंडीशन लेखक ये भी कर सकता है कि स्वीकर्ता द्वारा विपत्र की अवधि से पूर्व छूट के साथ उसको स्वीकार कर लेता है। कई बार स्वीकर्ता जो होता है वो पहले से भुगतान करना चाहता है, तो ऐसी कंडीशन में लेखक जो होता है वो स्वीकर्ता को यानी कि क्रेता को कुछ छूट दे देता है, डिस्काउंट दे देता है और तिथि से पहले ही विपत्र की जो राशि होती है उसको स्वीकार कर लेता है। एक काम वो और कर सकता है कि उसके पास जो विपत्र है उसको संग्रह के लिए वो बैंक भेज सकता है। इसको और डिटेल से हम जानेंगे जब हम इसके जनरल एंट्री के बारे में अध्ययन करेंगे। और फिलहाल हमने देखा कि कौन-कौन सा उपयोग, किस किस तरह का उपयोग लेखक एक विपत्र का कर सकता है। अब आइए देखते हैं सबसे महत्वपूर्ण बात, यानी कि इन अलग-अलग कंडीशन में, अलग-अलग परिस्थितियों में विपत्र की जनरल प्रविष्टियां किस प्रकार की जाती है। अब जैसे कि हमने पहले देखा कि विपत्र जो है उसके अलग-अलग पक्षकार हैं। ज़्यादातर तो हम देखते हैं कि दो ही पक्षकारों के बारे में हम जानते हैं, दो ही पक्षकारों से संबंधित क्रियात्मक प्रश्नों को हम कल हल करते हैं, एक विपत्र का लेखक और दूसरा स्वीकर्ता। उसके बाद कुछ प्रश्न हम बेचान किससे संबंधित जब हल करते हैं तो वहाँ पर एक तीसरा पक्षकार जुड़ जाता है, बेचान पात्र। तो फिलहाल यहाँ पर हम देखते हैं कि अलग-अलग पक्षकारों की पुस्तकों में पंजी प्रविष्टियाँ अलग-अलग दशाओं में किस प्रकार की जाती हैं। पहली दशा हम देखेंगे सबसे पहले आ, विपत्र का लेखन और स्वीकृति। स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रक्रिया होती है विपत्र की। एक आ, विक्रेता जो होता है, जब वो क्रेता को माल बेचता है तो सबसे पहले वो विपत्र लिखता है और लिख कर वो देता है क्रेता को, क्रेता उस पर स्वीकृति देता है और वापस वो लेखक को लौटा देता है। इतनी प्रक्रिया हमने जानी। यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट, विपत्र के लेखन और स्वीकृति की कंडीशन में लेखक और स्वीकर्ता दो पक्षकार है हमारे पास, दोनों की बहियों में किस किस तरह की प्रविष्टि की जाएगी, आइए देखते हैं। तो ऐसी कंडीशन में जबकि विपत्र का लेखन और स्वीकृति हो, लेखक अपनी पुस्तक में प्रविष्टि करेगा प्राप्य विपत्र खाता डेबिट स्वीकर्ता के व्यक्तिगत खाता से, bills receivable account debit to acceptor account. और स्वीकर्ता क्योंकि विपत्र को स्वीकार कर रहा है, उसको उस लिखे गए विपत्र पे पैसा भविष्य में देना है, इसलिए यही विपत्र स्वीकर्ता के लिए देय विपत्र कहलाएगा। जो विपत्र लेखक के लिए प्राप्य विपत्र था, वही विपत्र स्वीकर्ता के लिए देय विपत्र बन जाता है, यानी दायित्व बन जाता है। और ऐसी कंडीशन में स्वीकर्ता अपनी पुस्तक में एंट्री करता है लेखक का व्यक्तिगत खाता डेबिट देय विपत्र खाता से, drawers personal account debit to bills payable account. तो इस तरह से लेखक और स्वीकर्ता की पुस्तकों में अलग-अलग प्रविष्टियां होती हैं। आइए इससे संबंधित कुछ क्रियात्मक प्रश्नों को हल करें।
पारस ने 1 दिसंबर 2008 को 800 रुपए का माल विकास को बेचा और इसके लिए 800 रुपए का बिल दो माह की अवधि के लिए लिखा। विकास ने 2 दिसंबर को विपत्र स्वीकृत करके पारस के पास भेज दिया। दोनों पक्षों की पुस्तकों में जनरल के आवश्यक प्रविष्टियां कीजिए। इसमें पारस की पुस्तक में प्रविष्टि की जाएगी क्योंकि पारस जो है वो लेखक है। लेखक की पुस्तकों में हम फर्स्ट एंट्री करेंगे फर्स्ट दिसंबर 2008 को। Vikas debit to sales account bank good sold to Vikas 800 और सेकेंड एंट्री करेंगे जबकि विपत्र लिखा जाएगा तो ये एंट्री होगी bills receivable account debit to Vikas being acceptance given by Vikas, Vikas के द्वारा स्वीकृति देने पर 800। और विकास की पुस्तकों में हम एंट्री करेंगे first 2008 first December purchase account debit to Paras being goods purchase from Paras 800 और विपत्र की स्वीकृति देने पर प्रविष्टि की जाएगी Paras debit to bills payable account being acceptance given to Paras 800।
अब जबकि ये विपत्र लिखकर स्वीकृत हो जाता है और वापस लेखक के पास आ जाता है, तो ऐसी कंडीशन में इसके मल्टीपल यूज़ जो हमने पहले से देखा, बहुत सारे यूज़ जो होते हैं वो लेखक कर सकता है, जिसमें सबसे पहली बात तो ये विपत्र को भुना सकता है। उसके बाद हमने देखा बैंक से बट्टे पे भुना सकता है, उसके बाद या तो ये बेचान कर सकता है या फिर ये परिपक्वता तिथि पर विपत्र का भुगतान प्राप्त कर सकता है, या कुछ कंडीशंस ऐसे हो सकती हैं जब विपत्र का अनादरण हो जाए या विपत्र का नवीनीकरण करा लिया जाए और या फिर विपत्र का निवर्तन हो जाए, जिसे हम कहते हैं retiring of bill on rebate. तो अलग-अलग कंडीशन में अलग-अलग प्रविष्टियां इसमें जुड़ती जाएंगी। अभी हमने देखा कि लेखन और स्वीकृति के समय कौन सी प्रविष्टि होती है, किसकी किसकी पुस्तकों में लेखक और स्वीकर्ता की बुक में अलग-अलग प्रविष्टियां किस प्रकार होती हैं। सेकेंड स्टेप में हम आते हैं जबकि विपत्र का भुगतान किया जाता है। अब हमने देखा फर्स्ट कंडीशन कि विपत्र स्वीकर्ता ने स्वीकृत करके लेखक को लौटा दिया, लेखक यानी कि विक्रेता इस विपत्र को अपने पास रखा है और भुगतान प्राप्त करता है, यानी कि जब तिथि आती है, परिपक्वता तिथि आती है, तब वो उस भुगतान को प्राप्त करता है। तो इस कंडीशन में जबकि लेखक विपत्र की राशि को प्राप्त करता है तो वो लेखक अपनी पुस्तक में एंट्री करता है cash account debit to bills receivable account, रोकड़ खाता डेबिट प्राप्य विपत्र खाता से, क्योंकि वो विपत्र पर पैसा प्राप्त करता है इसलिए वो रोकड़ खाते को डेबिट करता है। अब सेकंड इसका जो पक्षकार है यानी कि स्वीकर्ता, क्योंकि स्वीकर्ता भुगतान करेगा, क्योंकि लेखक भुगतान प्राप्त कर रहा है तो भुगतान कर कौन रहा है, स्वीकर्ता भुगतान कर रहा है। तो ऐसी कंडीशन में स्वीकर्ता यानी कि एक्सेप्टर अपनी पुस्तक में कौन सी एंट्री करेगा, इसको करनी होगी पेमेंट की entry, bills payable account debit to cash account, देय विपत्र खाता डेबिट रोकड़ खाता से। लेखक प्राप्ति की एंट्री करेगा और स्वीकर्ता भुगतान की एंट्री करेगा। ये स्थिति तब निर्मित होती है जब एक लेखक विपत्र को अपने पास रखा और उसने भुगतान प्राप्त कर लिया। आइए इससे संबंधित कुछ क्रियात्मक प्रश्नों को हल करें।
जनवरी 2007 को रमेश ने सुरेश को एक हजार रुपए का माल बेचा। उसी दिन उसने एक माह की अवधि पर दे एक हजार रुपए का विपत्र लिखा। सुरेश ने इसे स्वीकार कर लिया। देय तिथि को सुरेश द्वारा विपत्र का भुगतान कर दिया गया। दोनों पक्ष में नकल प्रविष्टियां कीजिए। यहाँ पर हम प्रश्न में देख रहे हैं कि रमेश ने सुरेश को माल बेचा है, यानी रमेश जो है वो विक्रेता है, सुरेश क्रेता है। दूसरी बात हमको ये ध्यान रखना है कि रमेश क्योंकि विक्रेता है इसलिए वो लेखक है और सुरेश क्योंकि क्रेता है इसलिए वो स्वीकर्ता है।
सबसे पहले हम रमेश जो कि लेखक है उसकी पुस्तकों में एंट्री करेंगे। तो फर्स्ट एंट्री जो माल बेचने की होगी वो हो जाएगी Suresh debit to sales account being good sold to Suresh 1000। Second entry जब वो बिल लिखेगा तो हो जाएगी bills receivable account debit to Suresh being acceptance given on bills receivable 1000। और नेक्स्ट एंट्री फोर्थ फरवरी की होगी जबकि उसको पेमेंट मिलेगा बिल्स रिसीवेबल पे, तो रमेश जो कि ड्रॉवर है, लेखक है, वो अपनी पुस्तक में एंट्री करेगा cash account debit to bills receivable account being payment of bills receivable 1000। Second entry हम करेंगे एक्सेप्टर यानी स्वीकर्ता यानी सुरेश की पुस्तकों में, और जब सुरेश क्योंकि स्वीकर्ता है, परचेस किया है उसने माल, तो ये अपनी बुक्स में फर्स्ट एंट्री करेगा purchase account debit to Ramesh being goods purchase from Ramesh 1000। Second entry जब वो बिल पर स्वीकृति देगा तो एंट्री करेगा Ramesh debit to bills payable account 1000 being acceptance given on bill of exchange. और थर्ड जबकि फोर्थ फरवरी को वो बिल पर पेमेंट करेगा तो पेमेंट की एंट्री करेगा bills payable account debit to cash account being payment of bill of exchange was made. White ने ब्लैक को 2000 रुपए का एक माल 1 जुलाई 2007 को बेचा। उस पर तीन माह की अवधि का एक बिल लिखा गया। ब्लैक ने इसे स्वीकार करके व्हाइट को वापस कर दिया। भुगतान तिथि पर बिल का भुगतान हो गया। दोनों पक्षों की पुस्तकों में जनरल प्रविष्टियाँ कीजिए। यहाँ हम देख रहे हैं कि व्हाइट ने ब्लैक को 2000 रुपए का माल बेचा है। इसका अर्थ यह है कि व्हाइट जो है वो विक्रेता यानी ड्रॉवर है और ब्लैक जो है वो क्रेता यानी कि एक्सेप्टर है। और इस कंडीशन में हमको व्हाइट और ब्लैक यानी कि लेखक और स्वीकर्ता दोनों की बुक, बुक में एंट्री करनी है। सबसे पहले हम व्हाइट की पुस्तक में एंट्री करेंगे जो कि फर्स्ट एंट्री हो जाएगी माल बेचने की। Black debit to sale being good sold to Black 2000 से इसकी एंट्री करेंगे हम। सेकेंड एंट्री बिल्स रिसीव होने की होगी, स्वीकृत होकर प्राप्त होने की होगी, तो ड्रॉवर की बुक में सेकेंड एंट्री हो जाएगी bills receivable account debit to Black account being acceptance given on bills receivable 2000 से इसकी एंट्री हम करेंगे। और थर्ड एंट्री जबकि यहाँ पर दिया गया है कि भुगतान तिथि पर बिल का भुगतान हो गया, तो इस कंडीशन में लेखक जो है, ड्रॉवर जो है, उसकी बुक में एंट्री हो जाएगी cash account debit to bills receivable account being payment of bills receivable 2000 से इसकी एंट्री हो जाएगी। इसी तरह एक्सेप्टर की बुक में हमको एंट्री करनी है, तो ये हमारी एंट्री हो जाएगी फर्स्ट, क्योंकि माल वो खरीदेगा विक्रेता से, तो फर्स्ट एंट्री हो जाएगी purchase account debit to White being goods purchase from वाइट और 2000 से इसकी हम एंट्री करेंगे। सेकेंड कंडीशन में जबकि वो बिल पर स्वीकृति देगा, एक्सेप्टर जो है ब्लैक जो है वो बिल पर स्वीकृति देगा, तो सेकेंड हमारी एंट्री हो जाएगी white account debit to bills payable account being acceptance given on bills of exchange 2000 से हम इसकी एंट्री करेंगे। और थर्ड हमारी एंट्री जो है जबकि पेमेंट होगा बिल पे तो एक्सेप्टर के बुक में पेमेंट की एंट्री हो जाएगी bills payable account debit to cash account 2000 से। और यहाँ हम नरेशन लिख सकते हैं being payment of bills receivable was made. एक अप्रैल 2008 को मोहन ने सुरेश से 1500 रुपए का माल उधार खरीदा। उस दिन से सुरेश ने तीन माह की अवधि के लिए 1500 रुपए का विनिमय विपत्र लिखा, जिसे मोहन ने स्वीकार कर लिया। नियत तिथि को विनिमय विपत्र का भुगतान मोहन ने कर दिया। सुरेश और मोहन की पुस्तक में जनरल के आवश्यक लेखे कीजिए। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दो पक्षकार हैं, मोहन और सुरेश। बहुत सावधानी से हमको सबसे पहले ये पता लगाना चाहिए कि इसमें से लेखक यानी कि ड्रॉवर कौन है और स्वीकर्ता यानी कि एक्सेप्टर कौन है, और फिर इसको ध्यान में रखते हुए ही हमको एंट्री करनी है। तो क्योंकि फर्स्ट यहाँ पर दिया गया है मोहन ने सुरेश से उधार माल खरीदा, यानी सुरेश जो है वो विक्रेता है, लेखक है, ड्रॉवर है, और मोहन जो है वो क्रेता है यानी कि स्वीकर्ता यानी एक्सेप्टर है। तो सबसे पहले हम जो लेखक है उसकी पुस्तक में एंट्री करेंगे, सुरेश की पुस्तक में। तो फर्स्ट वो माल बेचने की एंट्री करेगा क्योंकि विक्रेता है, किसको माल उसने बेचा है, मोहन को माल बेचा है। तो फर्स्ट एंट्री करेगा Mohan debit to sale being good sold to Mohan और अमाउंट लिखेगा 1500। सेकेंड, जबकि वो मोहन से विपत्र पर स्वीकृति प्राप्त करेगा तो ये एंट्री करेगा अपनी पुस्तक में bills receivable account debit to Mohan being acceptance given on bills receivable 1500 से। और थर्ड, जबकि यहाँ पर प्रश्न में दिया गया है कि नियत तिथि को विनिमय विपत्र का भुगतान मोहन ने कर लिया, तो सुरेश जब विपत्र पर भुगतान प्राप्त करेगा तो अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट में ये जनरल एंट्री करेगा cash account debit to bills receivable account और 1500 से इसकी एंट्री करेगा। अब सेकंड पार्ट यानी एक्सेप्टर यानी कि मोहन की पुस्तक में हमको एंट्री करनी है, तो क्योंकि वो माल खरीदेगा तो वो जनरल एंट्री करेगा purchase account debit to Suresh account being goods purchase from Suresh, 1500 से इसकी एंट्री करेगा। और जब वो बिल लिखेगा सुरेश पर तब वो एंट्री करेगा, और जब वो बिल पर स्वीकृति देगा सुरेश पर तब वो एंट्री करेगा Suresh debit to bills payable account being acceptance given on bills of exchange 1500 से। और जब वो कैश कर दे, पेमेंट कर देगा, क्योंकि क्योंकि प्रश्न में स्पष्ट रूप से दे दिया गया है कि नियत तिथि को विनिमय विपत्र का भुगतान मोहन ने कर दिया, तो इस कंडीशन में एंट्री हो जाएगी bills payable account debit to cash account being payment of bills receivable was made 1500 से ये एंट्री हो जाएगी।
हरीश ने आठ हज़ार रुपए का माल विनय को बेचा। विनय ने इस राशि के लिए दो माह का विनिमय विपत्र स्वीकार कर हरीश को दिया। भुगतान तिथि पर इस विपत्र का भुगतान हो गया। हरीश तथा विनय के बहियों के जनरल में आवश्यक लेखी कीजिए। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दो पक्षकार है, हरीश और विनय। बहुत सावधानी से हमको देखना है कि हरीश ने विनय को माल बेचा, यानी कि हरीश जो है वो विक्रेता है, यानी लेखक ड्रॉवर है, और विनय जो है वो क्रेता है, यानी एक्सेप्टर, यानी कि स्वीकर्ता है। तो इसको ध्यान में रखते हुए हमको एंट्रीज करनी है। तो सबसे पहले हम हरीश की बुक में एंट्री करेंगे। हरीश जो कि लेखक है, यानी कि ड्रॉवर है, तो ड्रॉवर की बुक यानी हरीश की बुक में जब हम एंट्री करेंगे तो क्योंकि उसने माल बेचा है तो इस कंडीशन में हमारी फ़र्स्ट एंट्री हो जाएगी। किसको माल बेचा है उसने? विनय को। तो इस कंडीशन में हमारी एंट्री क्या हो जाएगी? First Vinay debit to sales account being good sold to Vinay, और अमाउंट 8000 से हम इसकी एंट्री करेंगे। उसके बाद क्योंकि विपत्र इसने लिखा है मोहन पर, तो सेकेंड एंट्री हो जाएगी विपत्र स्वीकृत होकर प्राप्त होने की, bills receivable account debit to Vinay, और 8000 से हम इसकी एंट्री करेंगे being acceptance given on bills receivable. Third condition में क्योंकि क्वेश्चन में स्पष्ट रूप से दिया गया है नियत तिथि पर बिल का भुगतान प्राप्त हो गया, तो क्योंकि जब भुगतान प्राप्त हो जाएगा तो यहाँ पर एंट्री होगी cash account debit to bills receivable account, और 8000 से हम इसकी एंट्री कर देंगे। अब अब क्योंकि स्वीकर्ता की पुस्तकों में एंट्री करनी है तो विनय जो है वो एक्सेप्टर है, स्वीकर्ता है, जब ये माल खरीदेगा तो इसकी बुक में एंट्री होगी purchase account debit to Harish being goods purchase from Harish. Next, जबकि विनय स्वीकृति देगा इस Bill's of Exchange पर, तो वो अपनी बुक में सेकेंड एंट्री करेगा Harish debit to bills payable account being acceptance of bills of exchange, और 8000 से ही इसकी एंट्री की जाएगी। नेक्स्ट, जबकि कैश पेमेंट होगा, क्योंकि यहाँ पर स्पष्ट रूप से दिया गया है कि भुगतान तिथि पर इस विपत्र का भुगतान हो गया, तो इस कंडीशन में एंट्री हो जाएगी bills payable account debit to cash account, और यहाँ पर हम नरेशन लिख सकते हैं being cash payment on bills receivable. एक जनवरी 2008 को राकेश ने रमेश से 8000 रुपए का माल खरीदा और आधा रुपए देकर शेष राशि के लिए बिल पर दो माह की स्वीकृति दी। भुगतान तिथि पर विपत्र का भुगतान हो गया। दोनों की पुस्तकों में जनरल के आवश्यक लेखे कीजिए।
यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दो पक्षकार है, राकेश और रमेश। राकेश ने रमेश से माल खरीदा, इसका अर्थ यह है कि रमेश जो है वो विक्रेता है, यानी कि लेखक है, यानी ड्रॉवर है, और राकेश जो है वो क्रेता है, यानी कि स्वीकर्ता है, यानी एक्सेप्टर है। तो सबसे पहले हमको लेखक की पुस्तकों में एंट्री करनी होती है, यानी कि हमको रमेश की पुस्तकों में सबसे पहले एंट्री करनी होगी और फर्स्ट एंट्री हमारी होगी जबकि रमेश राकेश को माल बेचेगा, तो ये अपने बुक में एंट्री करेगा Rakesh debit to sales account being good sold to Rakesh 8000 से। इसके बाद जब एक नया पॉइंट यहाँ पर ये दिया गया है कि इसने 50% अमाउंट को कैश पेमेंट कर दिया और बाकी जो 50% था उस पे बिल लिखा। तो चाहे तो हम इसकी कंबाइंड एंट्री भी कर सकते हैं, लेकिन अलग-अलग भी करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो हम अलग-अलग एंट्री यहाँ पर कर रहे हैं। Cash account debit to Rakesh, amount receive की एंट्री हम करेंगे तो 8000 का 50% यानी कि 4000 यहाँ पर कैश मिल गया है और बाकी जो 4000 है उस पे बिल लिखना है। तो यहाँ पर जब बाकी के 4000 पे बिल पर स्वीकृति प्राप्त की गई है तो यहाँ पर एंट्री की गई है bills receivable account debit to Rakesh being acceptance given on bills receivable 4000। और नेक्स्ट, जबकि ये, ये जो 4000 का बिल था, अब इस पे जो कैश है वो मिलेगा, क्योंकि प्रश्न में स्पष्ट रूप से दिया गया है कि भुगतान तिथि पर विपत्र का भुगतान प्राप्त हो गया। तो अब भुगतान प्राप्त करने की जो हम एंट्री करेंगे वो हो जाएगी cash account debit to bills receivable account being cash payment of bills receivable. और क्योंकि सिर्फ 4000 का ही बिल था ये, तो 4000 से ही हम यहाँ पर कैश की एंट्री करेंगे। तो ये तो हमने ड्रॉवर की बुक में एंट्री कर ली। अब ऐसे ही एंट्री हम एक्सेप्टर की बुक में करेंगे। तो यहाँ पर राकेश, तो यहाँ पर राकेश जो है वो एक्सेप्टर है, उसने बिल एक्सेप्ट किया है, तो यहाँ हम एंट्री करेंगे। तो यहाँ हम फर्स्ट एंट्री करेंगे जबकि वो रमेश से माल खरीदेगा, तो इस कंडीशन में हमारी फर्स्ट एंट्री हो जाएगी purchase account debit to Ramesh और 4000 से हम इसकी एंट्री करेंगे। उसके बाद जबकि वो 50% अमाउंट रमेश को भुगतान करेगा, यानी 8000 से हम फर्स्ट एंट्री करेंगे और सेकेंड एंट्री में जबकि वो 50% राशि का भुगतान रमेश को करेगा, तो यहाँ हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी रमेश डेबिट टू कैश, और क्योंकि 50% और क्योंकि 50% राशि का ही भुगतान यहाँ पर किया जा रहा है तो 50% यानी 4000 से हम इसकी एंट्री करेंगे। नेक्स्ट, जबकि बाकी का जो 4000 बचा उस पे बिल लिखना है, तो यहाँ पर एंट्री हो जाएगी Ramesh debit to bills payable account 4000 से। और अब क्योंकि दिया गया है भुगतान तिथि पर विपत्र का भुगतान हो गया, तो भुगतान की जो एंट्री करनी है एक्सेप्टर को अपनी पुस्तकों में वो हो जाएगी bills payable account debit to cash account और 4000 से हम इसकी एंट्री करेंगे।